नमस्कार आपका स्वागत हैं हमारी चैनल में ओर आज हम आपको आयवर्दी की एक क्लासिक मैडिसिन जिसे प्रभाकर वटी के नाम से जाना जाता है इसके बारे में जानगाill देंगे ये आयवर्दी की एक महान और सदी है को और इसके काफी सारे ऐसे फायदे हैं जो आप नहीं जानते होंगे आप चाहें तो इसको घर में रख सकते हैं और वक्त व्य वक्त यह जरूर काम आएक तो यह एक आवधिक किलासिक budget ने इसके पूरे फायदे और इसको लहने का तरीका जानने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखेगा प्रभागरवटी लीवर और हिर्दे से जुड़े हुए रोगों को खत्म करने की एक विश्यस औसुदी है यह एक उत्तम औसुदी मानी जाती है इन बीमारियों को दूर करने के लिए इस औसुदी का प्रियोग दस्ताओं से भी यह आपको बचाती है सांस लेने में कटनाई थोड़ा सा भी काम करने पर सांस का फूल जाना अनिंद्रा कमजोरी शरी में रप्त की कमी पीडिया कफ़वाली खासी सरी में सूजन गुर्दे की खराबी पाचन सक्ति का मंद होना और अगनी का मंद होना या अपनी पसंद की कोई भी कमपनी का लेकर इसको उप्योग कर सकते हैं इस उस्ति का उप्रियोग सभी उम्रे के आयूबर के लोग कर सकते हैं बच्चे बड़े बुजरुग और महिला भी इस उस्ति का उप्रियोग कर सकती हैं इतनी महत्पुन उस्तिया इसके दर्व घटक भी हम जान लेते हैं कि इसके इंग्रिडियन्स क्या-क्या है इसके अंदर सौन्ड मारिक्ष भस में लोहा भस में अबरग भस में बंसलोचन चूरने सुद्ध सिलाजीत और इन सभी को एकिक भाव लेकर अर्जुन की चाल के क्वाद की एकिक भावना देकर अच्छे से घोट कर दो-दो रत्ति की गोलियां बना ली जाती है और उन्हें सुखा कर उप्योग किया जाता है अलग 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 अनुपान के साथ भी इसको देने से पिसे सिलाब मिलते हैं चलिए इसमें डिटेल में जानते हैं कि यह कौन-कौन से रोगों में ज़्यादा फाइदे यह उच्छाप धर्कनों की आनिमेता यानि की ब्लेट पेसर सीने में दर्द सीने में जलन होना जैसे समस्याओं में अच्छा फादा दिखाती है इसके नियमित प्रियोग करने से यह समस्याओं हमेसे ठीक हो जाती है और इसका कोई साइड इफ्यक्ट भी नहीं होता है यह हर दे की मास पेस्छियों को बल प्रदान करती है और हाट अटक जैसी समस्याओं से छुटकारा दिलाती है जिन लोगों को लीवर की समस्या है भोजन पचने में समस्या होती है सरी में जहरीले तत्व इखटा हो गा है यह उनको निकालती है सरी को डिटॉक्स करती है कैंसर इसका उप्योग करना चाहिए या आप अपने चकस्तक की अनुसार या पर किसी बैद या डाक्टर की सला अनुसार इन गोलियों का सिवन करने से जाद अलाब मिलता है लीवर की समस्यां को दूर करती है और लीवर को मजबूत ही पड़ान करती है जिससे व्यक्ति का स्वास्त ठीक होने लगता है जिन लोगों को सास की समस्या है सास पूलने लगती है हापने लगते हैं उसमें ये गोली बहुत ही अच्छी फायदा करती है और बुजरुगों के लिए जिनकी आयू 40 से उपर हो गई है उनके लिए यह है अमरित तुल आउस करती है इस पटी में गुण स्वास संबंदी समस्यां को हल करने में उप्योग किया जाता है देखिए जिन लोगों खासी की समस्या वह भी इस गोली का उप्योग कर सकते हैं इससे सभी प्रकार की खासी ठीक होने में मदद मिलती है शरी में सूजन है उसको मिटाने के लिए भी इन गौलियों को उपयोग किया जाता है सरी में किसी भी प्रकार की आई सूजन हो लीवर के कारण सूजन आई हो या आपच के कारण सूजन आई हो सरीर में लगाता है सूजन बनी रहती है सरी में दर्द बना रहता है कई वाल सूजन अपने आप ही ठीक हो जाती है या फि किसी गंबीर रोग से पीडित है तो उस समय इन उसीटियों का सेवन करने से पहले अपने बैद या डाक्टर की सला ले लेना चाहिए इन गोलियों को आप अपने नद्दे की आयवर्दिक चिकेश सकते या फिर आयवर्दिक इस्टोर से ले सकते हैं या आप इनको ऑन-लाइन